प्याज का निर्यात शुरू होने के बाद महाराष्ट्र की मंडियों में इसकी आवक बहुत कम हो गई है, जिसकी वजह से दाम का रिकॉर्ड बन रहा है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार 17 जून को राज्य की 18 मंडियों में प्याज की नीलामी हुई, जिसमें से सिर्फ दो में ही आवक दस हजार क्विंटल से अधिक रही। बाकी में 400 से 500 से 2000 क्विंटल तक ही प्याज बिकने आया। कुछ मंडियों में तो आवक 100 क्विंटल से भी कम रही। कम आवक की वजह से दाम बढ़ रहा है। राज्य में किसानों को मिलने वाला न्यूनतम दाम भी 2800 रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है, जबकि अधिकतम दाम 3000 से 3500 रुपये प्रति क्विंटल के बीच चल रहा है। जिन मंडियों में आवक रोजाना पचास हजार से एक लाख क्विंटल तक प्याज बिकने आया करता था, उनमें अब बीस से पच्चीस हजार क्विंटल ही आवक रह गई है। इनमें सोलापुर मंडी का नाम शामिल है। किसानों का कहना है कि कम से कम छह महीने तक इसी तरह दाम मिलेगा, तब जाकर दो साल से हो रहे घाटे की भरपाई हो पाएगी। पिछले दो साल से किसान एक से दो रुपए से लेकर दस रुपए किलो तक के थोक दाम पर प्याज बेचने के लिए मजबूर थे, क्योंकि सरकार दाम बढ़ने ही नहीं दे रही थी। कभी 40 प्रतिशत की export ड्यूटी लगा दे रही थी तो कभी न्यूनतम निर्यात मूल्य लगाकर दाम को नियंत्रण में रख रही थी। एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार लासलगांव विंचुर में 17 जून को 10,836 क्विंटल प्याज की आवक हुई। यह राज्य की किसी एक मंडी में सबसे अधिक आवक है। इसके बावजूद अधिकतम दाम 2,800 रुपये प्रति क्विंटल रहा। न्यूनतम दाम 1000 और औसत दाम 2,600 रुपये रहा। पिंपलगांव वपसवंत में भी रिकॉर्ड 10,800 क्विंटल आवक के बावजूद अधिकतम दाम तीन हजार इकहत्तर और औसत दाम 2,750 रुपये रहा। न्यूनतम दाम एक हजार रुपये रहा। थोक दाम का यह हाल महाराष्ट्र में है, जो देश का सबसे बड़ा प्याज उत्पादक है। यहाँ के किसान तीन हजार रुपये क्विंटल के न्यूनतम दाम की सरकार से मांग कर रहे थे। किसानों का आरोप है कि केंद्र सरकार ने 7 दिसंबर की रात में प्याज की निर्यात बंदी कर दी थी। इसके बाद काफी नुकसान का सामना करना पड़ा। करीब पाँच महीने तक निर्यात बंदी रही, जिसके कारण हर प्याज उत्पादक किसान को लगभग तीन तीन लाख रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। इसकी वजह से किसानों ने उन लोगों को लोकसभा चुनाव में सबक सिखाने ऐलान कर दिया, जिनके कारण इतना बड़ा नुकसान हुआ। इस डर से केंद्र सरकार ने बीच चुनाव में 4 मई को निर्यात को फिर से खोल दिया। अगर चुनाव में सरकार को सबक मिला है तो वो अब निर्यात बंदी करके नुकसान नहीं करेगी, वरना किसान फिर से सबक सिखाएंगे। Bureau report, Market Times TV.